के हिंदी विषय के अंतर्गत सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का परिचय प्राप्त करेंगे। हिंदी साहित्य जगत में महाप्राण के नाम से प्रसिद्ध सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में बंगाल के मेदिनीपुर मेदिनीपुर ज़िले के महिषा महिषादल नामक स्थान पर हुआ था। मूलतः ये गढ़ाकोला उत्तर प्रदेश के निवासी हैं और तत्कालीन महिषादल रियासत जो है, उसके कोषाध्यक्ष थे इनके पिता, जिनका नाम था राम सहाय राम सहाय त्रिपाठी। ये जब तीन वर्ष के थे तभी इनकी माता का देहांत हो गया और इनकी अधिकांश शिक्षा घर पर ही हुई। इन्होंने विभिन्न विषयों में महारत हासिल की, बांग्ला, संस्कृत, अंग्रेजी, हिंदी आदि का अध्ययन किया। पारिवारिक जिम्मेदारियों की वजह से इन्होंने नौकरी शुरू की, लेकिन जल्द ही वहाँ से त्याग पत्र देकर चले गए। कुछ समय तक वे रामकृष्ण मिशन कलकत्ता के पत्र समन्वय समन्वय का संपादक कुछ समय तक इन्होंने किया। वहाँ एक पत्रिका छपती थी समन्वय, उसका इन्होंने संपादन किया और उसके बाद फिर ये वहाँ से भी बाहर आए। निराला का पारिवारिक जीवन अगर हम देखें तो दुख और संघर्ष से भरा हुआ है। आत्मीय जनों का असामयिक निधन उन्हें भीतर तक बहुत कचोटता था। उनकी पुत्री की मृत्यु बहुत कम समय में हो गई थी और उनकी बहुचर्चित रचना है सरोज स्मृति, जो उनकी पुत्री से संबंधित है। ये संगीत प्रेमी भी थे। घर आए मेहमान का स्वागत करने में इन्हें बड़ा ही आनंद मिलता था। निराला के बारे में मैं अपनी प्राप्त जानकारी के आधार पर आपको बताऊँ तो निराला जो है 15 अगस्त 1961 ईस्वी में इनका देहावसान जो हुआ, उससे पूर्व इन्होंने मतवाला पत्रिका का भी संपादन किया। मतवाला नामक पत्रिका थी, उसका भी संपादन किया। ये बड़े विद्रोही प्रवृत्ति और पुरातन में नवीनता का समावेश करने वाले साहित्यकार थे। अगर कम शब्दों में हम कहें तो पुरातन में नवीनता, जो संस्कृति है, जो सभ्यता है, उसमें विकास, ये इनकी मूल चेतना है। निराला की मुख्य रचनाओं को आप देखें तो इनकी काव्य रचनाओं में अनामिका, परिमल, गीतिका, कुकुरमुत्ता, अनिमा, बेला, नए पत्ते, अपरा, आराधना, अर्चना, तुलसीदास, सरोज स्मृति, राम की शक्ति पूजा, राग विराग, वर्षा गीत आदि हैं। इन्होंने उपन्यास भी लिखे। मुख्य उपन्यास इनकी इन, इनकी जो रचना है उसमें मुख्य उपन्यास है अप्सरा, अलका, प्रभावती, निरुपमा, चोटी की पकड़, काले कारनामे, चमेली आदि। कुछ कहानी संग्रह भी हैं।
जैसे लिली, सखी, चतुरी चमार और सुकूल की बेबी, बीबी। रेखा चित्र रेखा चित्र के बारे में इससे पूर्व मैंने आपको जानकारी दी है पिछली कक्षाओं में भी। कुल्ली भाट और बकरी हाट जो है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला रचित रेखा चित्र है। निबंध में भी इन्हें इन्हें महारत हासिल है। प्रबंध पद्य, प्रबंध प्रतिमा, चाबुक, प्रबंध परिचय, रविंद्र कविता कानन, इन सब के नाम से इनके निबंध संग्रह है। कुछ जीवनियाँ भी इन्होंने लिखी, जिनमें मुख्य है ध्रुव, भीष्म और राणा प्रताप। इतना ही नहीं, निराला ने अनुवाद भी किया। आनंद पाठ, कपाल कुंडला, चंद्रशेखर, दुर्गेश नंदिनी, कृष्णकांत का विल, युगलांगुलीय, रजनी, देवी चौधरानी, राधा रानी, विषवृक्ष, राज सिंह, महाभारत आदि जो हैं इनकी अनुदित कृतियाँ हैं। इनकी साहित्यिक विशेषता को अगर आप देखेंगे तो साहित्यिक विशेषता के अंतर्गत मैं जो स्पष्ट रूप से जो पता चलता है उसमें है वैयक्तिकता। छायावादी कवि जो हैं उनमें उन्हीं की तरह इनकी कविता में भी वैयक्तिकता है। राम सरोज स्मृति आदि अनेक ऐसी कविताएँ हैं जिसमें निराला की व्यक्तिगत भावना जो है वो स्पष्ट प्रतीत होती है। मैं अकेला इनकी एक कविता है, उसमें भी ये आभास होता है। इनकी कविता में निराशा, वेदना, दुखवाद, करुणा आदि है। प्रकृति का चित्रण भी निराला ने बहुत ही अद्भुत तरीके से किया है और आपने इससे पूर्व एक कविता इनकी पढ़ी है, अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी तो आया है मन में मेरे मृदुल वसंत। ध्वनि नामक कविता जो है उसमें इन्होंने प्रकृति के चित्रण के माध्यम से विकास की चर्चा की है। इनकी रचना में मानवतावादी जीवन दर्शन भी प्राप्त होता है। नारी का विविध रूप इन्होंने दर्शाया है। तोड़ती पत्थर और मजदूरनी में एक इनकी कविता है तोड़ती पत्थर, उसमें मजदूरनी के प्रति जो इनकी गहरी संवेदना है वो दिखती है। श्याम तन भर बंधा यौवन, देख मुख उस दृष्टि से, ढुलक माथे से गिरे सीकर। ये सब काव्य पंक्तियाँ जो हैं वो दिखाती हैं कि नारी के प्रति इनकी चेतना जो है नवीन रूपों में इन्होंने चित्रण किया है। ये सिर्फ नारी के सौंदर्य को नहीं देखते हैं, इन्होंने नारी की प्रतिभा को भी देखा है। इनकी रचनाओं में सामाजिक चेतना, देश प्रेम, विद्रोह, स्वच्छंदता, ये सब है। कला के दृष्टिकोण से अगर देखें तो निराला की भाषा जो है वह कोमलता से भरी हुई है। शब्दों की धुन इन्होंने मधुर योजना की है, भाषा का लाक्षणिक प्रयोग किया है। इनकी कविता में संगीतात्मकता, चित्रात्मकता, प्रकृतिजन्य प्रतीकों का प्रयोग, ये सब प्रचुर मात्रा में है। तो ये कवि परिचय है निराला का। अगले वीडियो में आपको मैं कविता का भाव बताऊंगी। धन्यवाद।